मुख्मंत्री जैसे पद को गरहन करने वाला विक्ति जो पद और गुपनियता की सपत लिए हुए हैं जो कानून की रच्छा करने का सपत खाये हुए हैं ओ एक एजेंसी के जिस तरह से संबन को दर्किनार करके ओ अवहला कर रहे हैं एक कोई अच्छा उधारात प्रस्तूत अच्छा के साथ आपके सबस्क्री कुछ बोल रहा हुए है एक तो यह है कि अभी हम लोग अल्व सुचित प्रस्न ले रहे हैं जी तो अभी गिरी रच्छा वाहनी का प्रस्न है जो पहला है एक जातिये जन्गलना कहां से बात हो रही है समझ नहीं आ रहा है जो पहला प्र अधीब जी का है कि गिरी रच्चा बाहनी के बाहली अभी तक नहीं हुआ उपाई पॉरी तरह से इस सदन को राजनितिक एजेंडे के अस्थापन के लिए इस्तमाल करना बिल्कुल सही नहीं है बिल्कुल आप इतना हलके पन से ऐसा बात कैसे किया जा सकते हैं मामले को जो आज सब विशाई जो आज इस जार्कंड के सबसे समकालिन विशाई है जिसके लिए पुरा जार्कंड आपने ठीक कहा जिन सदस के माध्या घर पे जो 400 रुपिय बरामद हुए हैं वो राजसभा क लेकिन है तो जार्कंड के नागरिक वो पैसा जार्कंडियों का है जल जंगल जमीन से लोटा हुआ पैसा है आज उस पर क्लारवाई इस राज सरकार मैं आप से पहना चाहिए जबाब दियंगे मेरी बात को मेरी बात को तो करने दिया जाए जाए चार साल तो नहीं बोलने दिया जाए इस मैं कह रहा हूं और यह सरकार यह साल 28 को पूरे करने वालनीं चार साल 5 चार साल पूरे करने वाली है इस सरकार को सीपका जनीं दिया को बड़ा करना थे अर्याशा साल की अपलब्दियों को अपने सिम्मेंट को जनता के सामने सदन को माद्यम बना गर रखना चाहिए था लेकिन ने सदन को और छोटा कर दिया वह तमाम बहसों से तमाम प्रश्न उत्तर से तमाम लोक हितके जो जारकंड के लिए आव सम्भावी है उससे भाग रही है यह चा एक समयधानिक संकटी से जहार करने सरकार में कहुंद गया है कोई कानून बेष्टा का संधारन नहीं हो रहा है मुखमंत्री जैसे पद को गरहन करने वाला विक्षी जो पद और गुपनियता की सपत लिए हुए हैं जो कानून की रच्छा करने का सपत खाये हुए है ओ एक एजेंसी के जिस तरह से संबन को दर्किनार करके ओ अवहलना कर रहे हैं एक कोई अच्छा उधारत प्रस्तूत नहीं हो रहा हो दे मानने नेता जी मानने नेता प्रतिपर्स आपने कईप विसाई को रख लिया प्रस्तितियां यहां खड़ी हुई है जहां लॉड नोडर का सिच्ट्वेशन खड़ा हुआ है जहां मुकमंतरी जी के माद्व से लोगों को अपील किया जा रहा है कि आप हर्थ चीश्चे ल त्यार रहें यह जो आरा जक्ता का स्थिति जो फैला हुआ है इसके लिए सरकार से हम यह चाहते हैं कि बहस कराए सगेंड पाली खाली है मोदे प्रप्रज़त करते हैं हम लोग भी बहन के इस प्रज़त करने कि नेता इस आरोपों कहुं हो यहां पर उठाने के काम क्या है मैं कहते हैं कि सतापत्र जो है यहां पर राजिनिती करन कर रहे हैं सब्सक्राइब करते हैं वह सुथ राजिनिती करते हैं विदान समा में आकर आज चाहे दीरत साहू का बात हो चाहे सीम की बात हो यह चर्चा का पैदान नहीं है और मैं इस बात को खलासा करना चाहते हैं धीरत साहू का जो है परिवारी को बिजनेस है कि शिर्फ के संसत होने की नाते शिर्फ धीरत साहू का नाम हा रहा रहा है उनने अंके परिवारी की खारोबार और थ disp mensen के अनों all और आएंगा रहे बाति माननी मुख्रमंत्री के बारे में बोल रहे हैं ठीक है वो इडी अपने उसको समन्द किया है और उन इडी को जबाब दे रहे हैं फिर उस बात को यहां पर चट्चा का भिसेश्य हमारा है यहां पर सदन जो है जन का जो मुद्दा उटना चाहिए और जन मुद्दा को हम दुसरे दुसरे बात सदन के अंदर से थोड़ा से अवड करना है हम समझते हैं जनहित का लोकित का और सारे लोगों का बात सदन में आ सकेगा और इन तमाम बातों को रहा करके सदन में रखिएगा चलिए प्रदीव्जापका प्रस्न का जबाद